नमस्कार, मैं कृति धीर, हापुड़ हलचल के साथ। कोरोना काल में होने जा रहे सभी आम चुनाव और उपचुनावों के लिए निर्वाचन आयोग ने नए नियम कायदे जारी कर दिए हैं। इसमें साफ किया गया है कि चुनाव संबंधी सभी कामकाजों में कोरोना से बचाव के उपायों को अपनाना होगा। चुनाव संबंधित हर गतिविधि के दौरान मास्क पहनने के साथ सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करना जरूरी होगा। चुनाव प्रचार से लेकर मतदान तक की पूरी प्रक्रिया काफी अलग होगी, जिसके लिए चुनाव आयोग ने खास नियम जारी किए हैं। पहले बताते हैं चुनावों की गाइडलाइंस। गाइडलाइंस के मुताबिक दिव्यांगों, 80 साल से अधिक उम्र के बुजुर्गों, जरूरी सेवाओं में जुटे कर्मचारियों और कोरोना संक्रमितों के अलावा संभावित लोगों को पोस्टल बैलेट से मतदान की सुविधा दी जाएगी। मतदान से एक दिन पहले बूथों को सैनिटाइज किया जाएगा। सभी मतदान केंद्रों के प्रवेश द्वार पर थर्मल स्कैनर की व्यवस्था होगी। पोलिंग स्टाफ या पैरामेडिकल स्टाफ या आशा वर्कर्स के जरिए सभी मतदाताओं का थर्मल स्कैनिंग की जाएगी। यदि किसी मतदाता के शरीर का तापमान स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से तय मापदंड से अधिक हुआ तो उसका तापमान दोबारा मेजर किया जाएगा। यदि इस बार भी अधिक रहा तो ऐसे मतदाताओं को एक टोकन दिया जाएगा और मतदान के आखिरी घंटों में आने के लिए कहा जाएगा। ऐसे मतदाता को कोविड 19 संबंधित अधिक एहतियातों के साथ अंत में मतदान करवाया जाएगा। सभी वोटर्स को पहले आओ पहले पाओ आधार पर टोकन दिया जाएगा ताकि लोगों को कतार में इंतजार ना करना पड़े। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए जमीन पर निशान बनाए जाएंगे। दो मतदाताओं के बीच 6 फीट की दूरी होगी। महिला और पुरुष मतदाताओं के लिए भी वोटिंग एरिया अलग-अलग बनाए जाएंगे। सभी पोलिंग स्टेशंस में एंट्री और एग्जिट पॉइंट पर साबुन, पानी और सैनिटाइजर उपलब्ध कराए जाएंगे। कोरोना काल में बूथों पर मतदाताओं की संख्या भी कम रखने की व्यवस्था की गई है, यानी बूथों की संख्या बढ़ाई जाएगी और एक बूथ पर अधिकतम हजार मतदाता होंगे। अब बात करते हैं चुनाव प्रचार की। कोरोना काल में चुनाव प्रचार के लिए भी कई नियम बनाए गए हैं। कैंडिडेट अधिकतम पांच व्यक्तियों के साथ घर-घर प्रचार कर सकते हैं। रोड शो के दौरान वाहनों का काफिला पांच-पांच वाहनों में बटा होगा। कोविड 19 गाइडलाइंस के आधार पर रैलियों की मंजूरी दी जा सकती है। इसके लिए जिला निर्वाचन अधिकारियों को कई निर्देश दिए गए हैं। जिला निर्वाचन अधिकारी जनसभाओं के लिए जगह खुद तय करेंगे, जिसमें एंट्री और एग्जिट पॉइंट बने होंगे। जनसभा स्थलों पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना बेहद जरूरी होगा। कोविड 19 गाइडलाइंस का पालन कराने के लिए नोडल डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर को प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा। जिला निर्वाचन अधिकारी और एसपी यह सुनिश्चित करेंगे कि स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की तरफ से स्वीकृति से अधिक लोग एकत्रित ना हों। धन्यवाद, अभी के लिए इतना ही। ऐसी और खबरों के लिए जुड़े रहिए हापुड़ हलचल के साथ।